सब्सक्राइब किजिए Techmindbird चैनल को और सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए किलिक किजिए इस बेल बटन पर दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं कि फिनो पैमेंट बैंक UPI पर रेजिस्टेशन कैसे करते हैं बैंक अगाउंट कैसे लिंक करते हैं ट्रांजेक्शन कैसे करते हैं और इसे कैसे यूज़ करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तो मैं हूं उमेश सेनी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Techmindbird मैंने पहले से ही फिनो वीपे अप को अपने मोगाईल में इस्टॉल करके रखा है आप इसे Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मैंने इस वीडियो के नीचे description में डाउनलोड लिंक दे दिया है उस लिंक पर क्लिक करके अप डाउनलोड कर सकते हैं चलिए इसे open कर लेते हैं यहां बताया है कि आप फिनो वीपे अप से क्या-क्या कर सकते हैं पेज को slide करके read कर सकते हैं इसके बाद इस arrow पर क्लिक करेंगे अब यहां register पर क्लिक करेंगे यहां mobile नमबर डालेंगे जिस नमबर से एप register करना है इसके बाद continue पर क्लिक कर देंगे अब mobile नमबर पर एक OTP आएगा उस OTP को यहां डाल देंगे और continue पर क्लिक कर देंगे अब यहां अपना first name डालना है यहां last name डालना है यहां mobile नमबर और email आईडी automatic ले लिया है यहां से एक ID सेलेक्ट करनी है तो मैंने voter ID को सेलेक्ट कर लिया है यहां ID नमबर डालना है यानि आप उपर जो भी ID सेलेक्ट करते हैं उसका ID नमबर डालना है इसके बाद continue पर click कर देंगे अब यहां से एक color choose करके continue पर click करना है अब इन में से एक image को select करना है इसके बाद continue पर click कर देंगे यहां click to get started पर click करेंगे अब चार उंगों का app का login mpin create करना है इसके बाद register पर click कर देंगे यह देखिए registration successful हो गया है अब Proceed to Login पर क्लिक करेंगे अब MPIN डालकर Login करना है Login करने वह First Interface इस तरह का मिलेगा अब UPI Register करेंगे तो यहाँ Beam UPI के Option पर क्लिक करेंगे अब SMS के दुआरा Mobile अमर वेरिफाई होगा यहाँ से Bank में Registered Simcard को सलेक करके Send SMS पर क्लिक करेंगे अब BPA बनाना है API ID या Payment Address भी बोलते हैं Virtual Address से आप बिना Account Number बताए Account में रुपए ले भी सकते हैं और रुपए दे भी सकते हैं Virtual Address आप खुदी बनाना होता है अपनी पसंद का कुछ भी Virtual Address रख लेंगे तो मैंने अपने Virtual Address टाइप कर दिया है Virtual Address के उपर मैंने अलग से एक Separate वीडियो भी बना रखा है उपर आई के बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं इसके बाद Check Availivity पर क्लिक करेंगे अब यहां से Bank Select करना है जिस Bank में Account है Bank Select कर देए यहां आपका Account नमर आटमाइटिक आ जाएगा इसके बाद Proceed पर क्लिक कर देंगे दोस्तों इसके बाद आपसे Transaction UPI Pin सेट करने के लिए बोला जाएगा अगर आपने Add किये गए Bank Account के साथ पहले से UPI Pin सेट कर रखा है तो उसी UPI Pin को यूज़ कर सकते हैं और UPI Pin सेट नहीं किया है तो पहले आपको UPI Pin सेट करना होगा UPI Pin कैसे सेट करते हैं और UPI Pin कैसे चेंज़ करते हैं इसके बारे में मैं वीडियो के लाश्ट में बताऊंगा मेरा UPI Pin पहले सेट है इसलिए यहां मुझसे बोला जा रहा है कि आप उसी UPI Pin को यूज़ करना चाहते हैं तो continue कर दें और UPI Pin चेंज़ करना है तो यहां से टिक हटा का Pin चेंज़ कर सकते हैं तो मुझे UPI Pin चेंज नहीं करना है इसलिए मैंने प्रोसीट पर क्लिक कर दिया है यह देखिए वर्चूल अडर्स क्रियेट हो गया है चलिए अब मैं आपको ट्रांजेशन करके बता देता हूँ यहां go to home पर क्लिक करेंगे यहां send money पर क्लिक करेंगे अब यहां से transfer type select करना है आप IFSC और BPA के द्वारा रुपए transfer कर सकते हैं तो पहले मैं आपको BPA के द्वारा रुपए transfer करके बता रहा हूँ तो मैंने BPA select कर लिया है यहां pay का virtual address डाल देंगे इसके बाद verify BPA पर क्लिक कर देंगे यह देखे यहां pay का नाम automatic आ गया है यहां रुपए डाल देंगे जितने रुपए transfer करने है रिमार्स्ट में narration डाल देंगे इसके बाद proceed पर क्लिक कर देंगे अब transfer now पर क्लिक करेंगे अब UPI पिन डाल कर OK कर देंगे यह देखे रुपए transfer हो गए हैं चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि account number के द्वारा रुपए कैसे भिशते हैं back आ जाएंगे फिर से send money पर क्लिक करेंगे यहां क्लिक करके transfer type सेलेक करना है अब हमें IFSC सेलेक करना है यहां pay का नाम डाल देंगे यहां account number डाल देंगे यहां IFSC code डाल देंगे यहां रुपए डाल देंगे remarks में narration डाल देंगे और transfer नाव पर क्लिक कर देंगे अगर beneficiary save करना है तो यहां टिक कर देंगे और फिर transfer नाव पर क्लिक कर देंगे अब UPI pin डाल कर OK कर देंगे यह देखिए pay के account में रुपए transfer हो गए है चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि रुपए के लिए request कैसे भीज़ते है back आ जाएंगे अब यहां request money पर क्लिक करेंगे यहां pay का virtual address डाल देंगे और verify BPA पर क्लिक कर देंगे यह देखिए यहां pay का नाम आ गया है अब यहां रुपए डाल देंगे remarks में narration डाल देंगे यहां से request expiry time set कर सकते हैं इसके बाद request now पर क्लिक कर देंगे अब proceed पर क्लिक करना है यह देखिए request चली गई है अब pay जैसे ही request को approve करेगा तो उतने रुपए आपके account में credit हो जाएंगे चली अब मैं आपको इसके बागी के option के बारे में बता देता हूँ back आ जाएंगे यहां पर क्लिक करके request money notification चेक कर सकते हैं आप जो भी request भेजेंगे वो send में दिखाई देगी और कोई आपको request भेजेगा तो वो receipt में दिखाई देगी यहां क्लिक करके आप transaction history देख सकते हैं हमने अभी जितनी भी transaction की हैं वो सब यहां पर सो हो रही है अब यहां manage पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करके आप और भी BPA add कर सकते हैं यहां क्लिक करके BPA manage कर सकते हैं यहां क्लिक करके BPA delete कर सकते हैं यहां पर क्लिक करके UPI pin change कर सकते हैं और यहां क्लिक करके UPI pin reset कर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो like करिए सेयर करिए और अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बैल आइकन पर जरूर किलिक करिएगा जिससे हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो के न ओडिफिक्शन आपको सबसे पहले मिल सके थैंक्स पर वाचिं इस वीडियो